दोस्तों, IPL 2025 के लिए चेन नई सुपर किंग्स यानि कि CSK ने किया नया कप्तान घोशित जी हाँ दोस्तों, अब रतुराज गायकवार नहीं, बलकि यह है खुंखार खिलाडी करता दिखेगा CSK की कप्तानी आखिरकार दोस्तों आप भी जानना चाहते हैं कौन है वर खुंखार खिलाडी? तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन प्रेस करना बिलकुल ना भूले दोस्तों जैसा की आप सभी को पता ही है, इस साल IPL 2025 के सीजन के लिए महा आउक्षन होने वाला है जिसमें सभी टीम अपने टीम में कई बड़े और अहम खिलाडियों को शामिल करना चाहेंगी तो वही दोस्तों, इन में से कई टीमों की नजर एक बड़िया कप्तान पर भी होने वाली है जिसमें एक टीम है CSK, यानि की चैननाई सुपर किंग्स दोस्तों पिछले साल, चैननाई सुपर किंग्स की कप्तानी आर्थुराज गायकवाड ने करी थी जिनकी कप्तानी में चैननाई सुपर किंग्स प्लेओफ में भी जगह नहीं बन पाई थी इसी को मदेंजर रखते हुए, दोस्तों CSK के पूर्व कप्तान MS धोनी ने CSK का नया कप्तान ढूंड लिया है जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं संजू सैमसन की दोस्तों संजू IPL में राजस्थान की कप्तानी करते हुए दिखाई देते हैं इन्होंने बतौर कप्तान IPL में बहतरीन खेल दिखाया है और इसके अलावा एक बल्लेबास के तौर पर भी इनका प्रदर्शन बेहद ही शांदार रहा है दोस्तों मीडिया रिपोर्ट्स की मानिय हैं तो संजू सैमसन आगामी सत्र से पहले दोस्तों MS धोनी की फिटनेस लगातार पिछले कुछ सालों से खराब हो रही है ऐसे में चेन नई को एक विकेट कीपर बल्लेबास की तलाश है इसलिए दोस्तों संजू सैमसन को CSK का नया कप्तान बनाया जा सकता है